mangokulfi सभी को पसंद आते हैं, खासकर बच्चे की एक फेवरेट आइसक्रीम रेसिपी होता है और हम सभी का बचपन की जो यादें हैं वो ताज़ा हो जाते हैं mangokulfi से। और अगर ये कुल्फ़ी की रेसिपी आप लोग घर में ही बना लेते हो बच्चों के लिए तो और भी हेल्दी हो जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लाई हूँ mangokulfi की रेसिपी, होममेड mangokulfi. और इसके लिए देखिए मैंने ये लिया है Alphanso mango, और आप लोग कोई भी मैंगो ले सकते हो, बट ये मैंगो बहुत ही स्वीट होता है तो इसीलिए कुल्फ़ी की जो रेसिपी है बहुत ही अच्छा बनते हैं। देखिए मैं फोर कुल्फ़ी बनाने वाली हूँ तो इसीलिए टू मैंगोस लिया है। और साथ में जो अदर ingredients है ये देखिए मैंने लिया है मिठाई में जो अमूल की मिठाई यानी कॉन्डेंस मिल्क है, और ये ऑप्शनल है बट और इसके साथ ये मैं चीनी यानी शुगर यूज़ नहीं करूँगी, Honey से बनाऊँगी तो Honey लिया है। और साथ में ही गार्निशिंग के लिए थोड़ा Almond लिया है और इसको मैं बारीकी से काट लूँगी बाद में। और साथ में ही इलायची लिया है, इलायची की फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है कुल्फ़ी में, इसकी जो सीड है उसको निकाल के मैं बाद में यूज़ करूँगी। तो ये सभी इंग्रेडिएंट है कुल्फ़ी बनाने के लिए। अब मैं फर्स्ट देखिए जो मैंगो थी उसको काट कर लिया है, साथ में ही सीड भी निकल लिया है और ये बारीकी से कट भी लिया है जो Almond थी, और एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है इधर। देखिए इन सभी को, और ये नो नो कुकिंग है क्योंकि ये इसमें मैं कुक करके नहीं बनाऊंगी, ऐसे ही बनाऊंगी। और अगर आप लोग चाहो तो रॉ मिल्क भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं कॉन्डेंस मिल्क यूज़ कर रही हूँ। देखिए मैंने मैंगो डाल दिया है, उसके बाद थ्री टेबल स्पून इसमें डालूँगी कॉन्डेंस मिल्क। बहुत ही स्वीट हो जाता है, ऐसे तो मैंगो स्वीट ही होता है क्योंकि ऐसे भी कुल्फ़ी की रेसिपी थोड़ा स्वीट ही अच्छा लगता है। और साथ में ही जो इलायची की सीड निकल के मैंने रखा था उसको भी पीस के ऐसे ही पीसने के लिए इधर रख दिया है, बहुत अच्छा लगता है। और इधर यूज़ कर रही हूँ टू टेबल स्पून Honey. आप लोग शुगर भी यूज़ कर सकते हो, ये ऑप्शनल है, पर Honey डालने से थोड़ा हेल्दी हो जाते हैं। और ये कटी हुई Almond मैं बाद में यूज़ करूँगी। और देखिए ये पीसने के लिए तैयार हो गई है और पीसने के बाद ये ऐसे दिख गई है। तो मैंने इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसको मैं बनाऊंगी ऐसे प्लास्टिक की, इसकी एल्यूमिनियम की वो भी आते हैं कुल्फ़ी बनाने की जो वो है, बट मैं प्लास्टिक के ही इससे ही बनाऊंगी। और ये बहुत ही हैंडी है। और देखिए यहाँ फर्स्ट मैं क्या करूँगी, नीचे थोड़ा थोड़ा स्पून की मदद से मैं थोड़ा थोड़ा करके जो भी आलमंड है उसको डाल दूँगी, ताकि वो जब निकल आएंगे तो आलमंड ऊपर दिखेंगे तो अच्छा लगेगा बच्चे को, क्योंकि ये बच्चों की रेसिपी है तो अच्छा लगेगा। और इधर मैं फोर के लिए मैं पहले ही आप लोगों को बोला था फोर बनाऊंगी, तो इसमें मैं धीरे धीरे करके स्पून की मदद से ऐसे बनाऊंगी। और ये कुल्फ़ी बन जाएंगे फोर टू फाइव आवर्स में। डीप फ्रीज़र में अगर आप लोग रख दोगे तो ऐसे फोर टू फाइव आवर्स में ये होममेड कुल्फ़ी बन जाते हैं। देखिए मैंने फोर सभी वो इसमें डाल दिया है। देखिए अब मैं इसको ऊपर से थोड़ा फिर से वो गार्निशिंग के लिए थोड़ा फिर से आलमंड ऐसे डाल रही हूँ। ये ऊपर और नीचे देखते हो तो अच्छा लगता है। और इसके बाद जो इसमें ढक्कन है और उसमें उसको अच्छे से मैं ये बंद कर दूँगी ताकि ये डीप फ्रीज़र में अच्छे से हो जाए, सेट हो जाए। देखिए एक एक करके सभी को ऐसे ही डाल रही हूँ। और आप लोग अपने हिसाब से बना सकते हो, ज़्यादा क्वांटिटी में भी इसको बना सकते हो, बट मैंने फोर बनाया है। और देखिए ये हो गई है लगभग, और इसको अभी मैं फ्रीज़र में डाल दूँगी फोर टू फाइव आवर्स के लिए। और देखिए फोर टू फाइव आवर्स के बाद ये हो गई है। और इसको मैंने थोड़ा पानी की वाटर वो टैप में डाल दिया था और थोड़ा वो ताकि ये नरम हो जाए। और देखिए ये निकल के आए हैं, कितना अच्छा लग रहा है। बच्चे के ये फेवरेट होते हैं। और होममेड खाना, होममेड आइसक्रीम हो, केक हो, सभी हमेशा हेल्दी ही होता है। और देखिए ये परफेक्टली बन गई है। और मेरी बेटी को बहुत ही अच्छा लग रहा था क्योंकि होममेड कुल्फ़ी <laughs> घर में ही उसको मिल गया बना बनाए, क्योंकि ये लॉकडाउन के टाइम में बाहर का खाना इतना भी सेफ़ नहीं है। और इसकी एक ख़ास बात है, नीचे वो जो है ये सेफ़ कट जैसा, इससे क्या होता है अगर कुल्फ़ी बह भी जाते हैं तो बच्चे की जो हैंड है वो गंदा नहीं होते, आराम से वो लोग खा सकते हैं। पिघलने के बाद भी ये अच्छा ही रहते हैं। तो कैसा लगा मेरी ये होममेड कुल्फ़ी की रेसिपी, mangokulfi, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आगे भी मेरी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलिए। तो फिर मिलती हूँ मेरी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy and stay healthy.